देखिए एलेवेंथ क्लास में relation पढ़ा होगा आप लोगों ने, ठीक है, मतलब ऐसे पढ़ा ही है कि पढ़ा है भाई, एक होता पढ़ा है, एक होता पढ़ा ही है, ही है, हाँ पढ़ लिया बस, हाँ ऐसे ऐसे यहाँ भी पढ़ लिया बस, आता सब है, आता ही है। लेकिन relation बताने के पहले जरा हम वहीं से स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले हमने पढ़ा सेट थ्योरी। सेट थ्योरी क्या कहती है? सेट थ्योरी कहती है the collection of well defined object को हम सेट कहते हैं। Collection of well defined object मतलब एक ऐसे ऑब्जेक्ट का एक कलेक्शन जिसको सब जानते हो, ठीक है। तो सेट थ्योरी में जब हम एलिमेंट लिखते थे तो एलिमेंट को हम जैसे माने ऐसे लिखते थे कर्ली ब्रैकेट में, तो हमारे पास एक ऑप्शन ये बताया गया था कि सेट थ्योरी के एलिमेंट का ऑर्डर चेंज कर सकते हो, यानी इसको हम चाहें तो टू वन थ्री लिख दें और इसको हम चाहें तो थ्री टू वन लिख दें, वैल्यू will be same. यानी इंग्लिश में जैसे आप कहें कि how are you, are you how, समझ तो गया सामने वाला, नहीं समझ गया। किसी से कहो are you how, लोग कहते हैं वाई आर यू, लोग ऐसे बोल देते हैं अंग्रेजी, कहने मतलब आप कैसे हैं, वाई आर यू, उन्हें मतलब थोड़ी उसका मतलब क्या निकले, इंग्लिश बोलना था, <clears throat> इंग्लिश बोलना था तो बोल दिया। तो देखो सेट थ्योरी क्या कहती है कि भाई ऑर्डर चेंज कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन जब हमें कोऑर्डिनेट का ज्ञान हुआ, किसने सबसे पहले बताया था उसके बारे में? रेनी देकार्ते साहब ने। उन्होंने कहा किसी प्लेन में किसी पॉइंट को लोकेट करने के लिए उन्होंने एक कोऑर्डिनेट सिस्टम की बात की। तो जब कोऑर्डिनेट का ज्ञान हुआ तो हम कोऑर्डिनेट लिखने लगे ऐसे वन कामा टू, और अगर हम लिख दें कोऑर्डिनेट टू कामा वन तो क्या दोनों बातें सेम हैं? नहीं सेम है। तब हमने लगाया हुआ देखिए सेट थ्योरी में तो ऑर्डर चेंज करने से कोई फर्क नहीं पड़ा, लेकिन यहाँ पर ऑर्डर चेंज करने से फर्क तो पड़ रहा है। इसका मतलब ऑर्डर का कुछ ध्यान रखना पड़ेगा। हमने ऑर्डर्स लिखना शुरू किया। भाई आप स्कूल यूनिफॉर्म पहन के जाते हो, मोजा के ऊपर जूता के ऊपर मोजा पहन लो, कोई दिक्कत है? पहन सकते हो, यूनिफॉर्म तो है। टाई जगह बेल्ट, यहाँ यहाँ बेल्ट लटका दिया, यहाँ टाई बांध दिया है, जैसे ही मैन पहनता है, पैंट के ऊपर अंडरवेयर पहनता है। तो मॉडर्न जब रहा है ना, मॉडर्न में क्या होता है, ऑर्डर को चेंज कर सकते हैं। तो हमने कहा भाई देखो ऑर्डर का ध्यान तो देना पड़ेगा, ठीक है। तो ऑर्डर को ध्यान देना शुरू किया तो हमने सीखा ordered pair. क्या सीखा? ये हम उत्तरोत्तर बात कर रहे हैं इलेवन से उठा करके, इंटर पे भी वही चीज है, ordered pair, ordered pair. तो हमने ऑर्डर से लिखना शुरू किया वन कामा टू। तो ordered pair क्या होता है कि जैसे कोई सेट ए है वन कामा टू और एक सेट बी है थ्री कामा फोर, और हम ordered pair लिखना चाहते हैं तो हम इसको लिखेंगे ए क्रॉस बी। इसको कहते हैं Cartesian product. क्योंकि कार्टेशियन क्यों कहते हैं? क्योंकि कोऑर्डिनेट सिस्टम से ही तो हमको नॉलेज हुआ है, कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम कहा जाता है। अब आगे कॉम्प्लेक्स में पढ़े होंगे कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम और पोलर कोऑर्डिनेट सिस्टम। वहां पर किसी कॉम्प्लेक्स नंबर को पोलर फॉर्म में आप चेंज करते थे तो एक कोऑर्डिनेट सिस्टम का और आपको ज्ञान हुआ था पोलर कोऑर्डिनेट सिस्टम। बड़े क्लासेस में जाएंगे और सारे कोऑर्डिनेट सिस्टम आएंगे। तो हमने ए क्रॉस बी जब लिखा तो हमने कहा हर वो ordered pair लिखिए जिसमें पहला एलिमेंट ए का होना चाहिए, दूसरा एलिमेंट बी का होना चाहिए। तो ए में ए का पहला एलिमेंट वन और बी का एलिमेंट थ्री, तो एक ordered pair बन गया। <clears throat> पहला एलिमेंट वन, दूसरा एलिमेंट फोर, दूसरा ordered pair बन गया। पहला एलिमेंट टू, दूसरा एलिमेंट थ्री, एक ordered pair बन गया। टू और फोर एक ordered pair बन गया। तो हमने ऑर्डर से लिखना शुरू किया, हमने कहा ये Cartesian product है, ठीक है। तो अगर हम आपसे कहें बताइए इस Cartesian product में कितने एलिमेंट हैं, किसी भी सेट के एलिमेंट को सेट की भाषा में क्या नाम दिया गया, क्या नाम दिया गया, मैं इंडिकेशन की बात नहीं कर रहा हूं। किसी भी सेट थ्योरी में जो नंबर ऑफ एलिमेंट उसके होते हैं उन्हें क्या कहते हैं, उसे कार्डिनल नंबर कहते हैं, ठीक है। तो अगर हम कहें number of A cross B कितना होगा, तो आप कहेंगे number of A into number of B, यानी कि two into two is equal to four. यानी अगर किसी सेट में ए एलिमेंट, दो एलिमेंट हैं, दूसरे में तीन एलिमेंट हैं, तो ए क्रॉस बी में कितने एलिमेंट होंगे? यानी अगर मान लिया यहां पर एक एलिमेंट और होता फाइव, मान लिया, तो यहां पर एक और ordered pair आ जाता वन कॉमा फाइव और टू कॉमा फाइव, ठीक है। तो यानी कि यहाँ नंबर ऑफ एलिमेंट कितने हो जाते, two into three is equal to six. तो इस प्रकार से हम Cartesian product लिखते हैं। यानी अगर ए और बी के बीच में ए क्रॉस बी लिखना है तो इसको हम लिखने का जो तरीका होता है <clears throat> वो होता है A comma B such that A belongs to A and B belongs to B. तो एक ये इंडिकेशन होता है, एक ये इंडिकेशन होता है। ये कौन सा फॉर्म है सेट थ्योरी का, ये कौन सा फॉर्म है सेट थ्योरी का, इस फॉर्म को क्या कहते हैं और इस फॉर्म को क्या कहते हैं। ये रोस्टर फॉर्म है, ये रोस्टर फॉर्म है और ये सेट बिल्डर फॉर्म है। थोड़ा सा नोट भी करते रहिए, ठीक है। आता आपको सब कुछ हम जानते हैं, आप लोग तो महान लोग हैं, लेकिन फिर भी शैतान भी हैं। तो हमने कहा भाई इसको ऑर्डर में लिख दिया। जब आपने ऑर्डर में लिख दिया फिर देखा दोनों में relation भी तो हो सकता है, कुछ कुछ संबंध भी हो सकता है। तो अगर मैं एक सेट में relation की बात कर रहा हूं, मतलब पहले हमने क्या कहा, ऑर्डर कोई मायने नहीं रखता, फिर आपने कहा नहीं भाई मायने तो रखता है, ठीक है, तो आपने ऑर्डर में लिखना शुरू कर दिया। जब ऑर्डर में लिखा तो आपने कहा भाई इनमें आपस में relation भी होगा, तो कैसा relation होगा जरा देखिए ध्यान से। अगर हम ए एक सेट ले लें वन टू थ्री, और बी एक सेट ले लें फोर फाइव सिक्स, और हम आपसे कहें इनके बीच में relation क्या है, तो सबसे पहले दो relation मतलब अमंग टू, दो के बीच में relation लेना है, तो पहले दो को एक साथ लिखो। तो एक साथ लिखने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको ए क्रॉस बी निकालना पड़ेगा। कितने एलिमेंट निकलेंगे इसमें, छह एलिमेंट निकलेंगे, लिखने सब पड़ेंगे। कौन, हाँ छह निकलेंगे और फिर तीन निकलेंगे। अभी हो गए नौ, अभी पूरी बात हमने कहाँ गई थी, ठीक है भाई। जैसे मिलियन बिलियन ट्रिलियन लोग याद करते हैं, ठीक है, तो उसे याद करने के लिए बढ़िया तरीका क्या होता है, पहले तो आप जैसे ये थाउजेंड होता है, सबसे पहले मिलियन बिलियन ट्रिलियन सबसे, सबसे पहले कौन आता है, हैं, पहले कौन आता है, पहले फिर कौन आता है, एमबीटी होता है। तो आप कुछ ना करो, तीन तीन जीरो बढ़ाते जाओ, तीन जीरो इस पे बढ़ा दो, कौन बन गया, मिलियन। तीन जीरो और बढ़ा दो, कौन बढ़ गया, तीन जीरो और बढ़ा दो, ट्रिलियन बन गया। तो हम कहें नौ एलिमेंट होते तो आप कंफ्यूज हो जाएँगे, तो मैंने कहा छह होते हैं, तीन और होते हैं, तो आप थोड़ा सा हल्का पड़ जाएगा कि पहले छह ही लिखने हैं, अच्छा तीन और लिखने हैं, एकदम से नौ कह देंगे ज़्यादा हो जाएँगे,
किसी को छह ही याद रहेगा पेपर
हैं। अब वो फिर छोड़ दे पढ़ाई, जब उसको याद ही नहीं रहेगा, हैं, फिर कहेंगे याद ही नहीं रहेगा। तो हमने कहा ना education is not for all, सबके लिए होती भी नहीं वो, क्योंकि सब लोग पढ़ेंगे तो भैंसी कौन चराएगा। तो इसीलिए भगवान ने सब कुछ तो आपको अपने आप, बॉडी अपने आप रिस्पॉन्ड करती है, खाना चाहिए अपने आप, पढ़ास अपने आप नहीं लगती है, लगती है नहीं लगती, छोड़िए। तो ये आपके एक क्रॉस भी निकाल लिया। अब हमने कहा <clears throat> कि भाई इसमें relation क्या है, वो डिपेंड करता है हम relation कौन सा दे रहे हैं, ठीक है। हमने एक relation आपसे मांगा कि relation आर वन निकालो, कैसा relation हो, A comma B such that A plus B is even number, even number where A belongs to A and B belongs to B. ये हमने मान लिया आपसे relation मांगा। इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं ए आर वन बी, ऐसे भी लिखा जा सकता है, या तो ऐसे लिखो या तो ए आर वन बी लिख दो, ऐसे भी लिख सकते हो, ठीक है। तो हम इससे ऐसा relation निकाल के लाएँगे जहाँ दोनों का सम कैसा हो, इवन नंबर हो। तो आप इवन नंबर के लिए क्या होता है, दोनों या तो ऑड हो या तो दोनों वन का हाँ, या तो दोनों ऑड हो या तो दोनों इवन हो, तो इसका सम इवन, तो एक आपका वन कामा फाइव हो गया, टू कामा फोर हो गया, टू कामा सिक्स हो गया, थ्री कामा फाइव हो गया। तो ये एलिमेंट कहाँ से निकल के आए हैं? ए क्रॉस बी से निकल के आए हैं, ए क्रॉस बी से निकल के आए हैं। तो यानी कि आप कह सकते हैं कि R one is the subset of A cross B. जरा इस सबसेट को साइन को समझ लीजिएगा, जब सबसेट में नीचे इक्वल, इक्वलिटी का साइन आ जाता है तो एक्चुअली में ये जो सेट है ये अपने आप का भी रिलेटिव हो सकता है, यानी पूरे एलिमेंट उस relation में आ सकते हैं, <clears throat> पूरे एलिमेंट भी आ सकते हैं, ठीक है। आपने एनसीईआरटी में देखा होगा वो सबसेट के लिए हमेशा ये इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। जनरली ये सबसेट का साइन केवल नहीं होता है, ये सुपरसेट का साइन होता है, ठीक है। मतलब सबसेट में इक्वलिटी भी हो जाती है, लेकिन चूँकि सबसेट माना जाता है इसलिए वो ये इस्तेमाल करते हैं कि इस्तेमाल वो भी सही है, लेकिन वो उसमें, उसके, उसमें जो है इक्वलिटी नहीं आ सकती, इसमें आपस में सेट इक्वल नहीं हो सकते, ठीक है। तो ये आपका relation हो गया कि किसी भी सेट ए का सेट बी से अगर relation है तो आप कहेंगे वो relation ए क्रॉस बी का सबसेट होगा, ठीक है। अब फिलहाल मैं relation ए से बी के बीच में ले रहा हूं कि ए के एलिमेंट का बी के एलिमेंट के साथ क्या relation हो रहा है। जैसे मैंने एक relation आपसे लिया आर टू और हमने कहा A comma B such that, ऐसा एलिमेंट बताओ where A is greater than B for all values of A belongs to A and B belongs to B. अब आप इसमें वो ordered pair ढूंढ के लाइए जिसमें पहला एलिमेंट दूसरे एलिमेंट से बड़ा हो, यानी यहाँ कोई भी एलिमेंट ऐसा है ही नहीं, तो यानी कि relation इसका क्या हो सकता है, फाई होगा। इसको वॉइड relation कहते हैं। कैसा relation कहते हैं? वॉइड relation कहते हैं, या इसको एम्प्टी relation कहते हैं, या इसको एम्प्टी relation कहते हैं। एक तरीके से एक relation की पहचान हो गई कि एम्प्टी relation क्या होता है, यानी एक तरीके से हम इसको types of relation में भी ले सकते हैं कि एम्प्टी relation क्या होता है, एम्प्टी relation क्या होता है, ठीक है भाई। जैसे होता नहीं कि आप ससुराल जाइए तो वहां कोई आपका मामा नहीं हो सकता है ना, मतलब ससुराल का कोई भी व्यक्ति, उस साइड का कोई व्यक्ति आपका मामा नहीं लगता। हाँ, वो वाइफ का मामा, मैटरनल अंकल, वो फा-, वो तो एक अलग बात है, ये जनरली नहीं हो सकता ना। तो ऐसे relation एम्प्टी relation कहलाते हैं जो एग्जिस्ट नहीं करते। नोट करिए इसको, यानी एक तरीके से एक टाइप ऑफ relation हो गया कि कोई relation जो इम्पॉसिबल हो, जो ऐसी बात कह दी जाए कि जो संभव ना हो, ठीक है। देखिए मैथमेटिक्स में कुछ साइन है, ये साइन कहलाता है for all values of, for all values of.
कभी ये उल्टा ई लिखा हो, इसको देयर एग्जिस्ट कहते हैं, देयर एग्जिस्ट। और से इंडिकेशंस हैं, फिलहाल ये फॉर ऑल वैल्यूज ऑफ बार बार यूज होगा, इसलिए इस्तेमाल करिए। बुक में नहीं यूज किया गया होगा,
तीन डॉट भी बता दीजिए।
हैं, पता नहीं।
तीन डॉट।
तो हमने आपको ऐसी बात relation कह दी जो संभव नहीं थी, तो आपने क्या वो सेट, वो relation क्या माना, एम्प्टी relation. हम अभी हेडिंग नहीं डाल रहे हैं relation क्या होता है। हमने एक relation आपसे कहा आर टू डिफाइंड है, ए मतलब ए का परिवार और बी के परिवार में एक रिश्ता है, ठीक है, वन फोर से रिलेटेड है, वन फाइव से है, वन सिक्स से है, और हम उसको एक्सप्लेन कर रहे हैं। हमने कहा एक ऐसा relation, लिखने का तरीका क्या होता है, A comma B such that A belongs to A and B belongs to B where A is less than B. अब वो relation निकाल के लाओ जिसमें ए लेस देन बी हो, मतलब पहला एलिमेंट बी से छोटा हो, दूसरे से छोटा हो। तो आप अगर हम इस आर टू को देखें तो आर टू में आपको क्या मिलेगा, ये सब एलिमेंट मिल जाएँगे, यानी पूरे मिल जाएँगे। वन फोर भी मिलेगा, वन फाइव भी मिलेगा, वन सिक्स भी मिलेगा, टू फोर भी मिलेगा, टू सिक्स भी मिलेगा, टू फाइव भी मिलेगा, थ्री फोर भी मिलेगा, थ्री सिक्स भी मिलेगा, थ्री फाइव भी मिलेगा। तो आपने क्या देखा कि ये पूरा का पूरा सेट इक्वल हो गया ना। अब आप कहेंगे आप तो बता रहे थे कि जो relation होता है किसी सेट ए से बी के बीच में वो उसका सबसेट होता है। भाई सबसेट है, R two is also subset of A cross B. इस सबसेट में देखें इक्वलिटी का साइन लिखा हुआ है, इक्वलिटी इक्वल हो गया ना। तो जब relation के सभी एलिमेंट उसके अंदर आ जाएँ उसको कहते हैं यूनिवर्सल relation, यूनिवर्सल relation, ठीक है। तो ये आपका यूनिवर्सल relation हो गया, नोट करिए इसको। अब गलती से ए क्रॉस बी लिखना भूल गए हम, रब कर दिया। खैर देखिए ये जैसे सेट ए है, इसको एरो के द्वारा हम दिखा रहे हैं, ये सेट बी है। अब ये नहीं कहना ये लंबा है छोटा है, ये ऐसा कुछ मतलब नहीं है, वो कैसे बना सकते हो। और इसके एलिमेंट हैं वन टू थ्री, और इसके एलिमेंट है फोर फाइव सिक्स, ठीक है। ए क्रॉस बी निकालना आता है, वन फोर वन फाइव ऐसे निकालना आता है, ठीक है। हमने कहा एक आर थ्री एक ऐसा सेट बताओ A comma B such that A plus B is equal to A plus B is equal to, मान लेते हैं हम लिख दें, बोल दीजिएगा, इस, uh, 5 for all values of A belongs to A and B belongs to B। एक ऐसा relation हम चाहते हैं, ठीक है, हम कुछ बताना और चाहते हैं, हम बता ये नहीं रहे हैं, अब क्या बता रहे हैं वो हम नहीं बताएंगे। आर थ्री, अब वही तो बात हुई ना कि जब पूरी बात हो जाए तब बताओ कि हम ये बताना चाहते थे, तो एक मन में रहता है कुछ और बता रहे हैं, तो ध्यान से सुनोगे ना। देखिए वन कामा फोर अगर लिखेंगे तो उनका सम कितना आएगा, 5, यानी वन कामा फोर इस कंडीशन को फुलफिल कर रहा है, और कोई 1 से कोई मतलब है नहीं। 2 किसके साथ 5 दे रहा है, किसी के साथ नहीं दे रहा है। 3 किसके साथ दे रहा है, किसे, अरे वाह क्या लिखा है हमने, चलो एक ही आया। तो क्या आप कह सकते हैं कि आर थ्री जो है वो subset of A cross B है, यानी 1 का relation 4 से है केवल, इसी को डोमेन कहते हैं। हम डोमेन बताना चाहते हैं, domain of relation. Domain of relation का मतलब देखिए बड़ा कंफ्यूजन बहुत है डोमेन में, क्योंकि जब डोमेन की बात आती है तो चूंकि जिस समय ये बात आती है उस समय हम पूरी मैथ पढ़ चुके होते हैं, उसमें हमारे दिमाग में relation भी होता है, हमारे दिमाग में function भी होता है, लेकिन बात डोमेन ऑफ relation की की जा रही है, domain of relation not function. Function एक स्पेशल कैटेगरी का relation होता है, कुछ इस पर्टिकुलर कंडीशंस को फॉलो करता है, बात की बात है। अगर कोई relation ए से बी में है तो relation का जो फर्स्ट एलिमेंट होगा वो डोमेन ऑफ आर होगा। मतलब डोमेन इज नॉट 1 2 3, हमसे कहा गया domain of R, domain of R तो क्या होगा, 1 होगा। अगर कोई relation सेट ए से सेट बी के बीच डिफाइन किया जा रहा है और आपको उस relation का, जिस relation की बात हम कर रहे हैं, वह relation तो कई टाइप के हम बताएं, यूनिवर्सल भी इसी में एक्सप्लेन किया, इसी में हमने एम्प्टी एक्सप्लेन किया, इसी में हमने दो तीन और बातें बताई, सबके अलग अलग relation थे, उनके सबके अलग अलग फर्स्ट एलिमेंट थे, सबके अलग अलग सेकेंड एलिमेंट थे। तो अगर डोमेन ऑफ <clears throat> relation की बात करेंगे तो आप कहेंगे उस relation का जो फर्स्ट एलिमेंट होगा वो उसका क्या कहलाएगा, डोमेन कहलाएगा, और उस वो जो उसका सेकेंड एलिमेंट होगा वो उसको रेंज कहलाएगा। रेंज, रेंज ऑफ relation मतलब रेंज ऑफ आर क्या होगा, इसका सेकेंड एलिमेंट। फिर समझिएगा, जब आप function की बात करेंगे, अब आप कहेंगे जब function की बात ही नहीं कर रहे हैं तो आप function function काहे चिल्ला रहे हैं, जब बात करेंगे तो वहां पर इसके सभी एलिमेंट डोमेन कहलाते हैं। उसका रीजन ये होता है कि function में ये सभी एलिमेंट इंगेज रहते हैं, कोई खाली होता नहीं function में, ये दिक्कत है ना, इसीलिए उसको कहा जाता है।
नियम देखा जाए तो function भी इसी, इसी को फॉलो करता है। function भी कह सकते हैं कि relation के हर वो एलिमेंट ये फर्स्ट एलिमेंट कहलाएंगे, लेकिन function में चूंकि इधर कोई एलिमेंट खाली होता नहीं, इसलिए पूरा पूरा डोमेन हो जाता है। ठीक है, तो ये आपका domain of relation, domain of relation, ये domain of sorry range of relation ये होता है। ठीक है, यानी डोमेन जो होता है वो सबसेट ऑफ सब डोम ऑफ आर जो है वो सबसेट ऑफ ए है, और रेंज ऑफ आर जो है वो सबसेट ऑफ बी है। अगर कोई relation ए से बी के बीच में डिफाइंड है तो, लेकिन हम तो relation की बात करेंगे ए से ए में। अभी relation जो हमारा डिफाइंड होगा वो किसी सेट ए, एक ही सेट के आपस में, परिवार में आपस में जो रिलेशंस होते हैं उनके बारे में बात करेंगे। अब मैं types of relation निकालने के लिए जो सेट लूंगा वो ए लूंगा, और ए के एलिमेंट आपस में रिलेट करेंगे। ठीक है, नींद आ रही क्या? हाँ आती है, सब्जेक्ट ऐसा है इसमें नींद बहुत आती है। आती मास्टर को भी नींद है, लेकिन वो खड़े खड़े अगर मास्टरी करेगा तो खड़बड़ा गिर जाएगा। ये सेट, वो रीजन ना बताइए, रीजन कोई ना बताइए, वो रीजन सब ठीक है। वो जब स्टूडेंट रीजन बताने लगता है कि हमने तीर मार दिया, ये मार दिया, तो वो फिर हम, हम हैं स्कूल, तुम ही गए थे स्कूल, <clears throat> सुबह चार बजे स्कूल गए थे। <clears throat> खैर, तो पहले आपको relation निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, ए क्रॉस ए निकालना पड़ेगा। सभी आप यहां पर ऑर्डर पे लिखिए, one one, one two, one three, फिर क्या लिखेंगे, two one, two two, two three, three one, three two and three three, यही तो लिखेंगे ना आप। और कोई भी relation जो आर होता है वो subset of A cross A होता है। कोई भी relation आप निकालते हैं तो आप जानते हैं any relation is the subset of A cross A. आपको अरे अभी तो ए क्रॉस बी बता रहे थे, अभी क्या हो रहा है कि एक ही परिवार के लोगों को आपस में relation की हम बात कर रहे हैं। ठीक है, वहां भी तो किसी का मम्मी किसी के पास जरूरी थोड़ी कि, अ, पड़ोस वाली भी हमारी मम्मी आई, ये थोड़ी है। अब देखिए types of relation के बारे में बात करने जा रहे हैं। Types of relation, तो सबसे पहले तो आपसे हमने कह दिया, अ, नल relation, नल या दूसरा नाम क्या, क्या बताया हमने, वॉइड relation, वॉइड relation या एम्प्टी relation, एम्प्टी relation होता है, यानी कोई ऐसी बात जो पॉसिबल ना हो, कोई ऐसा relation इससे निकालिए जो संभव ना हो। तो जैसे मैंने आर वन निकाल लिया, हमने कहा ए कॉमा बी दोनों बिलोंग किसको कर रहे हैं? ए को ही बिलोंग कर रहे हैं, ए के ही एलिमेंट है। A comma B such that A plus B is greater than six for all values of A B belongs to A. तो क्या आपको कैस, कोई ऐसा ordered pair दिख रहा है जिसमें सम सिक्स से बड़ा हो? ग्रेटर देन लिखा हमने, इक्वल टू नहीं लिखा। तो कोई ऐसी बात कह दी जाए जो संभव ना हो। उन्होंने कहा सेट ऑफ, इसे एम्प्टी सेट आपने पढ़ा है, बहुत सी ऐसी बातें कह दी जो संभव ना हो। यहाँ एम्प्टी relation के बारे में बात कर रहे हैं। दूसरा हमने कहा वॉइड relation, सॉरी क्या बोल रहा हूँ, यूनिवर्सल तो हो गया। दूसरा हमने कहा यूनिवर्सल relation, यूनिवर्सल तो वो हम बता चुके हैं कि वो relation ए क्रॉस ए पूरा पूरा एलिमेंट लिख दो, पूरे उसमें एलिमेंट हो तो वो ए क्रॉस ए कहलाता है, ठीक है। इसके बाद एक आता है आइडेंटिटी relation. अब मेन ये तो ज़्यादातर पूछे नहीं जाएंगे, ये तो कभी दिया होगा तो उसमें आप चेक करके बता दोगे। मेन है तीन relation, यहाँ चार लिखें तो चार देख लो। तो एक होता है आइडेंटिटी relation, आइडेंटिटी relation हम जानबूझ करके आइडेंटिटी और रिफ्लेक्शन एक साथ लिखेंगे, पहले आइडेंटिटी के बारे में बात कर रहे हैं। आर इज अ relation, देखो इसको ऐसे लिखते हैं ए आर ए, ऐसा लिखें आप, या आप लिखें आर इज द relation, मतलब ऐसे भी लिख सकते हैं और इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, A comma A for such that for all A belongs to A. यानी कि यहां के बारे में बात करें तो one one relation, two two relation, three three relation, ये कैसा relation है? ये आइडेंटिटी relation है। किसी भी एलिमेंट का खुद से जो relation होता है उसको हम क्या कहते हैं? आइडेंटिटी relation कहते हैं। नोट करिए इसको। दूसरा relation होता है रिफ्लेक्सिव relation, बस यहीं पर बात फंसने वाली है। Reflexive relation, R R one मान लें इसको, आर ही माने तो अलग आर है, आइडेंटिटी का आर अलग चला गया लेकर के अपना। A comma A such that for all A belongs to A, यानी जब कोई एलिमेंट अपने आप से रिलेट करता है तो वो रिफ्लेक्सिव relation होता है। यानी कि one comma one, two comma two, three comma three. बोलिए अरे ये तो गड़बड़ हो गया, ये तो सेम हो गया ना, जैसे आइडेंटिटी है वही रिफ्लेक्सिव है। तो क्या आइडेंटिटी रिफ्लेक्सिव सेम है? जी नहीं। सुनिए ध्यान से, जब हमको relation टेस्टिंग के लिए आएगा ना तो इसमें कामा थ्री कामा फोर भी लिखा हो सकता है, जैसे कोई सेट वन टू थ्री है, ठीक है, बोले ये बताइए कि ये रिफ्लेक्सिव है कि नहीं है, तो रिफ्लेक्सिव के लिए वन का वन से relation होना, टू का टू से relation होना, थ्री का थ्री से relation होना मस्ट है। लेकिन उसके अलावा अगर कुछ लिखा है तो लिखा रहने दो, कोई दिक्कत नहीं, नहीं समझे, मतलब उसके अलावा भी कोई relation लिखा है तो कोई दिक्कत नहीं, ज्यादा हो सकते हैं, कुछ भी लिखा हो, one one two two three three हमको चेक करना है, वो होने चाहिए। लेकिन आइडेंटिटी relation में ये नहीं होना चाहिए, केवल इतना ही होना चाहिए, आइडेंटिटी में नहीं चलेगा, ठीक है। मतलब रिफ्लेक्सिव में और एलिमेंट हो सकते हैं, मतलब आइडेंटिटी रिफ्लेक्सिव होता है,
All identity relations are reflexive.
और लगा दीजिए उसमें, आइडेंटिटी रिफ्लेक्सिव होता है, लेकिन रिफ्लेक्सिव आइडेंटिटी होगा जरूरी नहीं है, क्योंकि रिफ्लेक्सिव ये घुसा हुआ है थ्री फोर, तो रिफ्लेक्सिव है, तो रिफ्लेक्सिव में <clears throat> इन एलिमेंट, इन relation के साथ साथ <clears throat> और भी एलिमेंट हो सकते हैं, और भी हो सकते, हो सकते हैं, ठीक है। लेकिन फिलहाल आइडेंटिटी और रिफ्लेक्सिव ये अंतर होता है, ठीक है। मतलब आइडेंटिटी है तो रिफ्लेक्सिव होगा ही होगा,
ये थ्री कॉमा फोर तो ए क्रॉस ए में है फिर।
वो है नहीं है, अरे वाह, तो थ्री कामा थ्री लेना, <laughs> थ्री कामा थ्री कर दीजिए, चलिए कोई बात नहीं है।
तो सेम हो जाएगा ना।
थ्री कॉमा टू
अरे अरे यार क्या कर रहा हूँ, थ्री कामा टू कर दीजिए, चलिए कोई बात नहीं। वो हम इसलिए लिख रहे थे कि आप लोग ध्यान से देख रहे नहीं देख रहे।
ध्यान कौन दे रहा हो?
हाँ हाँ, जैसे एक पिक्चर आई थी एक, उसमें कोई हास्य वाला कलाकार था, वो क्या कर रहा था, गाना सिखाने का हीरोइन को, खुद नहीं गा लेता था, तो कैसेट लगा के बजा रहा था, ऐसे ऐसे सिखा रहा था अपना रोज। एक दिन कैसेट फंस गई तो उसकी रियल आवाज आ गई बाहर, तो उन्होंने ये तुम गावा नहीं लेते हो क्या? बोले नहीं, हम ये गा के बता रहे हैं कि हम गंदा भी गा लेते हैं, अच्छा तो गाते ही गाते हैं, <laughs> गंदा भी गा लेते हैं, तो सही तो लिखते लिखते हैं, गलत भी लिख लेते हैं, ये चेक करने के लिए आखिर आप ध्यान से देख रहे हो।
ये हम चेक कर रहे थे कि आप अपना चेक सही करेंगे।
हाँ ये है, देखो इस चीज को कहते हैं दिमाग। दूस-, तीसरा relation है, तीसरा relation है सिमेट्रिक relation. सिमेट्रिक relation, देखो सिमेट्रिक वर्ड हम पढ़े हैं कि हमारा चेहरा हमारी नाक के लांग सिमेट्रिक है, जैसा इधर वैसा इधर। तो ए का relation बी के साथ जैसा हो वैसा ही बी का relation ए के साथ होना चाहिए, यानी कि ए कॉमा बी अगर बिलोंग्स, सीधे बैठिए, आर है, इंप्लाइज बी कॉमा ए भी बिलोंग करना चाहिए आर को, करना चाहिए, ठीक है। तो उसको हम क्या कहते हैं, सिमेट्रिक relation कहते हैं। जैसे मैं इससे relation निकालता हूं, मान लिया आर, आर यहां से निकाल रहे हैं हम, अगर हमने यहां से वन टू निकाल लिया, ठीक है, तो फिर हम चेक करेंगे टू वन है कि नहीं है। अगर वन टू यहां है तो उसके साथ क्या होना चाहिए, टू वन भी होना चाहिए, ठीक है।
मान लिया आपने वन थ्री लिखा और आपने यहाँ थ्री वन नहीं लिखा, तो ये फिलहाल सिमेट्रिक नहीं है। मतलब सिमेट्रिक के लिए जो relation गिवन, जो relation गिवन होगा उसी को चेक करोगे ना, तो जो उसके अंदर एलिमेंट लिखे हुए हैं उनको चेक करेंगे कि सिमेट्रिक है नहीं है। जैसे line one is perpendicular to line two, तो line two is also perpendicular to one, तो परपेंडिकुलर का relation कैसा है, सिमेट्रिक है। A is parallel to B, B is parallel to A, लेकिन ए ग्रेटर देन बी होगा तो बी ग्रेटर देन ए नहीं होगा, तो ग्रेटर का relation सिमेट्रिक नहीं होता है। तो जैसे वन थ्री है तो थ्री वन भी होना चाहिए, मतलब वो हम चेक करेंगे, जो हमें relation दिया होगा उसमें हम चेक करके बताएंगे कि ये हो रहा नहीं हो रहा, ठीक है। नोट करिए इसको। अगला होता है ट्रांजिटिव relation. ट्रांजिटिव relation जरा समझिएगा, अगर ए कॉमा बी आर को बिलोंग करता है, मतलब ए का बी से relation आर है, मतलब आर relation फूफा है तो ए इज द फूफा ऑफ बी, और बी का कोई भी relation किसके साथ है, सी के साथ है, यानी ए किसका रिश्तेदार है, बी का, बी का किसका रिश्तेदार है, यानी ये कहां से खत्म हुआ है, बी, ये कहां से शुरू हुआ है, बी से, तो ए और सी का भी वैसा ही relation होना चाहिए। A C also belongs to R, तो ये कैसा relation होगा, ट्रांजिटिव relation होगा। लेकिन नियम यह है कि अगर A B belongs to R है, यानी ये कहां से खत्म हुआ, लेकिन बी का कहीं सी से relation नहीं दिया हुआ है, तो ये मान लिया जाता है कि ये अपने आप आ जाएगा, ये इसको चेक करने की जरूरत नहीं है।
बी से
अगर ए का बी से relation है और बी का सी से relation नहीं गिवन है तो मान लेते होएगा ही, तो ए का सी से डायरेक्ट मान लिया जाता है, मतलब ये ट्रांजिटिव अपने आप मान लिया जाता है। जैसे मैं एक example लेता हूं, मैं कोई relation यहां से निकालता हूं, आर इज इक्वल टू, कोई relation एक example ले लीजिए कोई उठा के,
कॉमा टू केवल ले लीजिए सर,
हैं, अरे कुछ तो थोड़ा बड़ा बड़ा समझाने दो।
केवल वन कॉमा
One comma two, two comma three, one comma three, three comma two, three comma two, two comma three. अब मैं फिलहाल यहाँ पर छोड़ देता हूँ समझाने के लिए केवल, अभी क्या लिखूंगा मुझको नहीं मालूम, अपने आप अक्कड़ बक्कड़ खेल रहे हैं ना। अब देखो हम ट्रांजिटिव चेक कर रहे हैं, वन कामा टू कहाँ से खत्म हुआ ये, तो क्या कोई दो से स्टार्ट भी हुआ है, टू कामा थ्री, तो अगर टू कामा थ्री स्टार्ट हुआ तो हमारे सेट में क्या होना चाहिए, है, तो ये चीज तो चेक हो गई, सबको चेक करना पड़ेगा।
five three
अगर कोई भी उस कंडीशन को फुलफिल नहीं करता है तो ट्रांजिटिव नहीं होगा। यहां पे आते हैं, कहां से खत्म हुआ, तो, तो थ्री से कोई स्टार्ट हुआ है,
three five
तो two comma three, three comma two, तो क्या होना चाहिए?
टू टू कॉमा टू
तो यहाँ टू कामा टू होना चाहिए, और नहीं है तो, तो ट्रांजिटिव नहीं है।
नहीं होगा।
तो यहाँ चेक करेंगे टू कामा टू है कि नहीं है।
नहीं।
इसके पास पहुंचे, कहाँ से खत्म, कहाँ से शुरू,
थ्री थ्री वन टू
तो वन टू होना चाहिए, है। कहाँ से खत्म, कहाँ से शुरू, तो थ्री टू होना चाहिए, वो तो ये खुद ही है।
two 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 comma two three two two
to से खत्म, टू से शुरू, तो टू थ्री होना चाहिए, है, ठीक है, हो गए, तो ट्रांजिटिव है कि नहीं है। लेकिन मान लिया यहां पर, अ, टू कामा वन भी आ गया, सबको तो लिखे पड़े हैं कोई, जैसे एक और आर वन मान लेते हैं, एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं, are to ले लेते हैं, वन कामा टू, एक minute, one comma three, three comma three, हमने ऐसे लिखा, देखो ध्यान से, अब ये ट्रांजिटिव है कि नहीं है, मैं केवल ट्रांजिटिव की बात कर रहा हूं।
two comma one कहाँ
ये कहां से खत्म, तो क्या टू से कोई स्टार्ट है?
ना।
तो ये मान लिया जाता है कि ये आगे किसी से relation इसका होगा टू, किसी से। अब ये चेक नहीं करेंगे टू थ्री कुछ नहीं चेक करेंगे। अगर वन टू है और टू का रिश्ता किसी के साथ नहीं है तो मान लेते हैं कि वो ट्रांजिटिव होगा, कहीं रिश्ता रहा होगा, फिलहाल चेक करने की जरूरत नहीं।
तो ऐसे तो सारे हो जाएंगे फिर।
अब सारे नहीं होंगे, जब जो ये थ्री से खत्म हो जाएगा, यहाँ थ्री से शुरू नहीं, टू से जो, अगर ये टू से खत्म है तो चेक करेंगे, अगर नहीं शुरू होता है, ए बी का रिश्तेदार है और बी का कोई रिश्तेदार नहीं है तो कहीं घुस के बैठ गया, और चाचा नमस्कार, और चाय बनाए हो, क्यों, कोई रिश्तेदार ही नहीं हमारा है, सब रिश्तेदार हमारे, पूरी दुनिया हमारी।
अगर टू से कोई शुरू होता है
आहा, वैसे संत लोग क्या करते हैं, कन्या कल्याण हो, क्योंकि संत कहते हैं हमारा किसी के साथ रिश्ता नहीं है। टू संत है यहाँ पर, टू का किसी के साथ रिश्ता नहीं है, तो इसका मतलब सबके साथ रिश्ता है, सबका कल्याण, सबका कल्याण क्या करते हैं। देखो बहुत सारे संत यहाँ पर कल्याण कर रहे हैं, हैं? नहीं, वो उनको संत नहीं कहो यार, नहीं वो संत नहीं कहता। और यार अपने आप को तो हम भगवान कहते हैं कि मैं भगवान को जो हूँ तो, तो भगवान थोड़े हो जाऊंगा। वन कामा थ्री है, ये कहाँ से खत्म है, ये थ्री से शुरू है, थ्री कामा थ्री, तो वन थ्री होना चाहिए, वो है यहाँ पर, तो ये ट्रांजिटिव है कि नहीं है, ये ट्रांजिटिव है कि नहीं है, नहीं, ये ऐसे ऐसे सर हिला रहे हैं,
थ्री
है ना सर, वन थ्री और थ्री।
मतलब इसको नहीं चेक करेंगे। अगर वन टू है और टू का किसी से रिश्ता नहीं है तो मान लेते हैं आगे भी सब रहा होगा, कुछ चेक करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो समझ में आ गया। तो मेन तीन टाइप के relation होते हैं। काफी बंद करने को जल्दी बंद कर लो, देर हो जाएगी।
थ्री वन भी तो नहीं है वहाँ।
हैं थ्री वन की क्या जरूरत है?
वन थ्री है तो थ्री वन भी होना चाहिए।
अच्छा यहाँ नहीं, ये ट्रांस यहाँ, यहाँ, यहाँ चेक कर लेते हैं, ये किससे खत्म है, तो कोई थ्री से शुरू है यहाँ पर, नहीं वन थ्री है तो थ्री वन तो ट्रांजिटिव थोड़े होता है, वो सिमेट्रिक में होता है।
थ्री नहीं।
मैं ट्रांजिटिव चेक कर रहा हूं केवल, वो सिमेट्रिक में होता है। अब अगर किसी के पास तीनों relation है तो उसको कहते हैं इक्विवेलेंस relation. क्या कहते हैं? Equivalence relation.
तीनों relation, चौथा वाला नहीं है, वाइड वाइड नहीं। If any relation is reflexive, symmetric and transitive, then that is called equivalence relation. समझ में आ गया relation क्या होता है? तो अब इस relation के बारे में हम बात करेंगे, इसके क्वेश्चंस के बारे में बात करेंगे। अब फिलहाल चूंकि एनसीईआरटी से पहले तो डिस्कस होगा, एनसीईआरटी ले आइएगा कल, ठीक है, और फिर उससे डिस्कस होगा। Thank you.